Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to implement local storage functionality in our to-do application in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो सच में बहुत ही ज़्यादा औसम है एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोकल स्टोरेज वाली जो functionality है to persist data in your application कैसे अचीव कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अभी तक हमने सब कुछ देखा, हमारा टू डू एप्लीकेशन कंप्लीट हो चुका है, बहुत चीज़ें हमने देखी, बहुत सारी चीज़ों को हमने समझा जाना है ना एकदम इन डेप्थ में। बट एक चीज़ है, एक कमी है हमारे एप्लीकेशन में, वो है कि द मोमेंट मैं रिफ्रेश करता हूँ डेटा गायब हो जाता है। ये तो ऐसा हुआ कि मैंने बहुत मेहनत करके आज के दिन का टू डू बनाया एंड गलती से एक बार रिफ्रेश, सब गायब, मेहनत गया ना तेल में। तो इसलिए यहाँ पे मैं जितना भी रिफ्रेश करूंगा data will be always there. तो वो आज हम आई मीन वो functionality अब हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं इन our React एप्लीकेशन, तो वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा, बहुत मजा आने वाला है। एंड अभी तक बाकी के प्रीवियस वीडियो को चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ कीजिए, क्योंकि बहुत कुछ हमने समझा इस टू डू एप्लीकेशन को जब हम क्रिएट कर रहे थे उसके समय। तो गाइस प्लीज़ अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक, दोस्तों को भर भर के शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आ, सबसे पहले तो गाइस एक चीज़ बताना चाहूँगा, if you don't know what is local storage then please मेरा जावास्क्रिप्ट का वीडियो चेकआउट कर लीजिएगा। इस पर मैंने आपको लोकल स्टोरेज के बारे में बताया है एंड बहुत डेप्थ में बताया हुआ है, डिफरेंट थिंग्स मैंने उसके साथ शेयर की है विथ प्रोजेक्ट। ये जो सेकंड पार्ट है उसमें आपको लोकल स्टोरेज मिल जाएगा, प्लीज़ देख लीजिएगा। अगर आप एक इंटरमीडिएट डेवलपर हो जो ये वीडियो देख रहे हैं, या अगर आप बहुत बेस बेसिक केयर बोलने जा रहा था, अगर आप एक बिगिनर्स हो तो भी गाइस मैं आपको हाईली रिकमेंड करना चाहूँगा, प्लीज़ आप वीडियो को पॉज कीजिए, आप खुद से कोशिश कीजिए कि लोकल स्टोरेज वाली जो functionality है उसको आप अपनी टू डू एप्लीकेशन में कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो या कैसे ऐड कर सकते हो, क्योंकि मुझे लगता है कि ये आप बहुत ईजिली कर सकते हो। इसमें इतना ज़्यादा कुछ नहीं है, कुछ चीज़ें हैं जो आपको बस पता होना चाहिए। तो सबसे पहले सबसे पहले ये कि यूज़र अगर कुछ भी डेटा फिल करता है, हम उसको कहाँ स्टोर कर रहे हैं, आई मीन कहाँ सेव कर रहे हैं, हमारे स्टेट में, राइट। तो जब हम उसको स्टेट में सेव कर रहे हैं तो उसके बाद मुझे उसको एक और जगह सेव करना होगा and that is our local storage. And local storage कहाँ आपको मिलता है, देखो कंसोल पे जाना है, मैं तो गूगल क्रोम पे हूँ, आई थिंक आप में भी फायरफॉक्स, इंटरनेट एक्सप्लोरर या ओपेरा मिनी या आपका माइक्रोसॉफ्ट एज, या अगर आप मैक में हो तो मोस्टली शायद सफारी यूज़ करते होंगे। तो यहाँ पे आप, I don't know, I guess it's in application by default, तो आपको ये माइक्रोसॉफ्ट वाले में तो एप्लीकेशन में मिल जाता है। उसमें भी अगर आप जाओगे तो आपको ये जो लोकल स्टोरेज दिख रहा है स्टोरेज के अंदर, उसमें भी ये जो पर्टिकुलर पार्ट है यहाँ पे आप देख सकते हो टू डू लोकल ऑलरेडी है, जो मेरा प्रीवियस वाला जो मेरा चल रहा है वो ये सब कुछ यहाँ पे है। तो आप देख ही सकते हो कि इतने सारी चीज़ें हैं। अब मुझे यहाँ पे उसको ऐड करना है, मेरा आज हम हम जो प्रोजेक्ट करें बेसिकली उसका डेटा ऐड करना है, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं है कुछ, मैं आपको बताता हूँ। सो टू डू पे हम चलते हैं, इस जगह पे हम हमारा जो डेटा है उसको अपडेट कर रहे हैं। If you remember, ये जो पर्टिकुलर कोड है यही है जहाँ पे हम उसको अपडेट कर रहे हैं। एंड इस पर्टिकुलर लाइन में आते आते वो हमारा इनपुट, आई मीन जो मेरा टास्क स्टेट वेरिएबल है उसको वो अपडेट कर चुका होता है विथ, uh, करंट वैल्यू जो यूजर ने टाइप किया था। तो वही टास्क को मुझे लोकल स्टोरेज पे ऐड करना है, add, uh, data to local storage, है ना, ये मैंने रखा। तो, uh, इसको भी मैं टू डू करके इस तरीके से रख देता हूँ, है ना। ऑलराइट, तो देखो गाइस सिंपल है बहुत ही, लोकल स्टोरेज डॉट, देखो लोकल स्टोरेज में मोस्टली दो मेथड्स है जो एकदम 90% टाइम यही काम आता है, set data, get data. Get data means to get the data from the local storage and set data means to set the data in your local storage. तो set data, I mean sorry set data बोल रहा हूँ, मे बी सेट आइटम होता है, आई एम रियली सॉरी, बट यहाँ पे बहुत सिंपल है, दो आर्गूमेंट आपको पास करना है। फर्स्ट वन इज योर की, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत क्लियरली सेट आइटम के अंदर the first one is your key, जो कि आपका एक स्ट्रिंग होना चाहिए, and the second one is your value, and make sure, make sure वो आपका एक स्ट्रिंग होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोग यहाँ पे मिस्टेक कर देते हैं। क्या मिस्टेक करते हैं मैं आपको बताता हूँ। चलो पहली बात तो आपको एक की पास करना है, की मतलब वो लोकल स्टोरेज में जो भी डेटा आप पास करने जा रहे हो उसको कोई तो आप एक नाम दोगे ना, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ React टू डू, ठीक है, मैंने ये नाम दिया, चलो ठीक है। अब मुझे इसकी वैल्यू देनी है। अब बहुत सारे लोग क्या कर देंगे, टास्क कर देंगे इस तरीके से। अब गाइस इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताता हूँ। अगेन मैं इस पर हवर करता हूँ, क्या बोल रहा है ये, ये बोल रहा है कि लोकल स्टोरेज में जो ये सेट आइटम है इसमें दो आर्गूमेंट है, ध्यान से सुनिएगा, दो आर्गूमेंट है। पहला इज योर की, जो कि आपका एक स्ट्रिंग होना चाहिए, बता भी रहा है कि स्ट्रिंग होना चाहिए। Second one is your value and वो भी आपका एक स्ट्रिंग ही होना चाहिए। बट हमारा ये जो टास्क है, मेरा टास्क क्या एक स्ट्रिंग है, इज इट अ स्ट्रिंग और नॉट, बताओ। देखो ना यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये आपका एक एरे है, ये आपका एक एरे है, तो हमें इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है, सो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाय डिफॉल्ट जेसन हमें एक प्रॉपर्टी देता है स्ट्रिंगिफाई, समझे। ये आपको लाइक रट लो इसको, अगर आपको लगे तो रट ही लो, JSON dot stringify, set item, एक, अ, लोकल स्टोरेज का नाम, कुछ भी नाम दे दो, स्ट्रिंग होना चाहिए, एंड यहाँ पे आपको वो डेटा पास करना है, लेकिन ये JSON dot stringify so that आपका वो जो एरे है उसको वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा। दिस इज इट, बस इतना लिखने से ही आपका काम हो जाएगा। देखना, ये देखो by default React to do आ भी गया यहाँ पे, by default we have React to do, ठीक है। अब ध्यान से देखना, let's go with apple and boom guys, see this is it. ये देखो मेरा हो भी गया, लोकल स्टोरेज पे मेरा ऐड हो गया, खत्म। कितना ईजी था ये, राइट। इजी तब था अगर आपको ये मालूम होता कि कैसे इसको हमें करना है, वरना अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो आपको नहीं मालूम था ये कि सेट आइटम भी होता है, की पास करना होता है, वैल्यू पास करनी होती है, एंड दोनों के दोनों स्ट्रिंग होने जरूरी है, जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई ये मेथड कंपलसरी है, समझ रहे हो। लाइक ऐसी चीज़ों का ही तो मज़े है ना, तभी तो मज़ा आता है यार, राइट। तो ये मेरा काम हो गया, नो प्रॉब्लम। अब मैं वापस रिफ्रेश करूँगा, डेटा चला जाएगा। इवन मेरे यहाँ से भी डेटा चला गया। तो मुझे क्या करना है, फर्स्ट टाइम मैं जब भी डेटा गेट करूँ तो दो कंडीशन होंगे। तो अब एकदम टॉप पे आइए, we have our to do, ठीक है। फिलहाल हमारा जो इनिशियल डेटा वो तो एक क्या है, एम्प्टी एरे, बट अब यहाँ पे मुझे एम्प्टी एरे मेरा इनिशियल डेटा नहीं चाहिए, मुझे मेरा डेटा चाहिए फ्रॉम माई लोकल स्टोरेज। तो अब ध्यान से देखिएगा क्या करता हूँ मैं। यहाँ पे हम एक फैट एरो फंक्शन चला सकते हैं, जहाँ पे मैं बहुत क्लियरली बोलने वाला हूँ कि मेरे लोकल स्टोरेज पे ऑलरेडी एक डेटा है, आप उसको गेट कीजिए एंड उस डेटा को आप एज एन इनिशियल डेटा इसको मानिए। बात ही खत्म, राइट, सिंपल। तो मैं क्या करता हूँ, ध्यान से देखना, कॉन्स्ट मैंने क्या लिखा है, ओके रॉ टू डूज लिखा हुआ है ना, इक्वल टू, ध्यान से देखना बहुत ईजी है। लोकल स्टोरेज में जो मेरा डेटा है, to get the data from local storage it's get item. And local storage में तो बहुत सारे हमारे डेटा हो सकते हैं, अलग-अलग एप्लीकेशन के अलग-अलग डेटा हो सकते हैं, लेकिन हमने जो डेटा बनाया वो क्या था, उसका नाम था React टू डू। तो गाइस एक चीज़ है कि जो हम बहुत बार मिस्टेक शायद कर सकते हैं, सो वो मिस्टेक ना हो, दैट्स वाई मैं क्या करता हूँ, कॉन्स्ट टू डूज की will be equal to इस तरीके से मैं रख देता हूँ। अब ये जो मेरा टू डूज की है इसको मैं कॉपी करूँगा एंड यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा एंड यहाँ पे इसके बदले इस तरीके से मैं पेस्ट कर दूंगा। ये क्या होता है ना कि गाइस टू डू की कर देता हूँ, चलो, एंड I know यहाँ पे वो आपको मिल नहीं रहा है, बट डोंट वरी, अब सब सेट हो जाएगा, परफेक्ट, ठीक है। तो ये जो मैंने अभी एक चीज़ किया उससे ये मेक श्योर रहेगा कि जहाँ जहाँ मैं ये लोकल स्टोरेज यूज़ कर रहा हूँ, लेट से कल के दिन मुझे नाम चेंज करना रहा तो मुझे यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा, फिर यहाँ पे चेंज करना, आई मीन यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा, पता चला और भी बहुत सारी जगह हम यूज़ कर रहे हैं, दस बीस जगह, तो समझ रहे हो कितनी प्रॉब्लम आएगी। बट नाउ वेरिएबल अपने जगह ही है, मुझे खाली इसका नाम चेंज करना है तो मैं यहाँ पे चेंज कर दूंगा, ऑटोमेटिक हर जगह चेंज हो जाएंगे। तो अब एक सेफर साइड पे ही रहता है, ठीक है। ये कर दिया मैंने, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ एक चीज़ ज़रूर है कि ये जब आपने किया तो ये डेटा आपको एक स्ट्रिंग फॉर्मेट में मिलेगा। किस फॉर्मेट में? स्ट्रिंग फॉर्मेट में। एंड जो हमारा इनिशियल डेटा है वो तो एक एरे है, तो अब अगेन उस स्ट्रिंग वाले जो डेटा है उसको मुझे अगर एरे में कन्वर्ट करना हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगेन हमें क्या होता है मैं बताता हूँ। सबसे पहले एक कंडीशन आप रखिए, return JSON dot we have a parse method, and ये जो रॉ टू डू से आपको पास कर देना है। कितना ईजी, कितना ईजी है ना। अब एक चीज़ ध्यान से देखना, अब मेरा फर्स्ट टाइम ये एप्लीकेशन रन नहीं होगा, बताओ क्यों? ये मैंने जानबूझ के दिखाया आपको, एंड ये मेक श्योर करना आपको ये पता हो।
आ, देखो undefined is not valid JSON at JSON dot parse, ये ऑलवेज आपको आएगा ही आएगा, क्योंकि एक मिस्टेक हमने यहाँ पे की है एंड that mistake is, ध्यान से देखना, ये इस जगह पे देखना, for the very first time हमें मालूम है कि हमारे लोकल स्टोरेज में तो कोई डेटा है ही नहीं, तो अगर कोई डेटा नहीं है तो ये आप रॉ डेटा जो है ना आपका नल वैल्यू हो जाता है वो। एंड जब आप जेसन डॉट पार्स नल करते हो तो या तो आपको नल या तो आपको अनडिफाइंड वैल्यू वो देता है। एंड अगर इसकी वैल्यू अनडिफाइंड हो गई तो मेरा जो इनिशियल डेटा टास्क का क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड, एंड ये मेरा सारा गेम बिगड़ जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि अगर डेटा है तो पार्स करो, अगर डेटा नहीं है, अगर डेटा नहीं है देन रिटर्न एक एम्प्टी एरे। हो गया ना, कितना इजी, राइट? लाइक हम यही तो कर रहे थे ना पहले, हम एक एम्प्टी एरे पास कर रहे थे, बट अब मुझे एक क्या चाहिए था कि लोकल स्टोरेज में जो डेटा है उसको गेट करके मेरा इनिशियल डेटा वो बना दीजिए। लेकिन for the very first time कभी डेटा तो होगा ही नहीं, तो वो हमेशा अनडिफाइंड आने वाला है। सो दैट्स वाई अगर डेटा नहीं है तो आप एक empty array as an initial value define कीजिए, अगर डेटा है तो पास करके उसको दे दीजिए, खत्म। इतना, इतना आपको करना था। कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। सो, uh, गाइस हार्ड रिफ्रेश कीजिए एंड वापस एप्लीकेशन पे आइए। ये देखो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे अनडिफाइंड है ना फर्स्ट टाइम, अब उसको हटाओ। <laughs> आपने देखा ना अनडिफाइंड था वहाँ पे, ऑलराइट, अब कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो बाय डिफॉल्ट उसकी initial value अब ये है मैंगो, ठीक है। तो, uh, ये है अपना जहाँ पे चेक्ड अनचेक्ड, डिलीट भी हो रहा, अच्छी बात है। ऑरेंज, <laughs> इम्तिहान की घड़ी 3 2 1 एंड बूम गाइस, ये देखो हो गया मेरा काम खत्म। कितनी ईजिली आज हमने देखा कि डेटा को आप कैसे ऐड कर सकते हो, I mean in local storage, and वहाँ से आप कैसे गेट कर सकते हो and as a initial, as an initial value आप उसको पुट कर सकते हो। अब आप इसको और बेटर कर सकते हो, क्यों मैं बताता हूँ। पहली बात तो आपका इनिशियल डेटा देखने में थोड़ा डरावना सा लग रहा है, ओ माई गॉड ये क्या हो रहा है, राइट। तो, अ, क्यों ना हम इसको भी like, uh, React is all about your component, right. तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, टू डू है, इसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेते हैं एंड ये हमारा फाइनल फाइल है क्योंकि खत्म, आज हमारा वीडियो खत्म, कल मैं इसको लाइव होस्ट करके बताऊंगा। So let's go with to do local storage dot J S X, ठीक है। तो अब इस जगह पे ना मैं एक कंपोनेंट बना के दो अलग-अलग नहीं करने वाला, मैं सिर्फ फंक्शंस क्रिएट करने वाला हूँ। एक्सपोर्ट, देखो सबसे पहले एक सेकेंड, इसको अभी फिलहाल हटाओ। ये जो पर्टिकुलर पार्ट था ना इसको मैं और बेटर कर सकता था। सिंपल इसको क्यों ना यहीं पर एक const, uh, get local storage, uh, to do data, to do data इस तरीके से। अब ये जो डेटा है मैं यहाँ पे या तो डायरेक्टली यहाँ पे इस तरीके से पास कर देता। आप समझ रहे हो गाइस मैं, मैंने क्या किया यहाँ पे, आप देख रहे हो कितनी ईजिली मैंने ये कर दिया कि मैंने इस पे ओ सॉरी मैं ऐसे कर भी नहीं सकता, आई थिंक यही बेटर रहेगा इस तरीके से कि मैंने यूज स्टेट के अंदर इस पर्टिकुलर फंक्शन को कॉल की, उस फंक्शन में मैंने यहाँ पे वो डिफाइन कर दिया, क्योंकि फंक्शन आपका ये रीयूजेबल कोड में ही तो काम आता है ना। अब इतना भी अगर मैं करता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ तो आ, वापस से अनडिफाइंड बता रहा है, जबकि ये होना तो नहीं चाहिए। उसको कैसे आप डिलीट कर दीजिए, वापस अभी सेट हो जाता है। ध्यान से देखना, एप्पल ऑरेंज, ठीक है, ये ठीक है, ये ठीक है, डिलीट होता है, रिफ्रेश, अपना स्टेट सब बरकरार है, कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरा ये काम हो गया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, ये पर्टिकुलर कोड को हटाओ इधर से, यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर दो, इसको आप यहाँ पे इस तरीके से एक्सपोर्ट कर दीजिए, ठीक है। इसी को ही कॉपी कीजिए, पेस्ट, गेट के बदले set local storage to do data कर देता हूँ। एंड ये ये वाला जो पर्टिकुलर कोड है इसको यहाँ से हटा के यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। एंड uh, आपको ये रिटर्न करना पड़ेगा क्योंकि दूसरे लाइन पे ये data, and it's a return, ठीक है। अब ये जो टू डू की है, हाँ सुजुकी याद आ रहा है टू डू की बोल के, तो, तो इसको भी आप यहाँ से हटा दीजिए, ठीक है, यहाँ से हटाइए, इसको आप यहीं पर ही रख दीजिए, है ना, कितना ईजी। तो इस तरीके से ये हुआ। अब ये जो टास्क है, अब आपके माइंड में आ सकता है कि ये टास्क कहाँ से मुझे मिल रहा है, राइट, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस टास्क को पाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो फंक्शन है इसको कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं इसको कॉल करूँगा इस तरीके से, और वो जो टास्क है मैं पास कर दूंगा, सिंपल। एंड ये जो टास्क है मैं यहाँ पे गेट करूँगा, सिंपल, कितना ईजी, मेरा काम हो गया है ना। इन दोनों को मैंने एक्सपोर्ट कर दिया है, यहाँ पे बस मुझे आना है, ध्यान से देखना, ये जो फंक्शन है ऑसम परफेक्ट, एंड ये जो फंक्शन है कंट्रोल स्पेस ऑसम, देखो मैंने ऊपर यहाँ पे गेट कर ली, मैंने इनको इस तरीके से गेट कर ली। एंड अब, अब आप देखो कितना लाइक मेरा ये पार्ट अगर आप ध्यान से देखोगे तो भाई ये बहुत नीट एंड क्लीन लग रहा है। डेटा ऐड करना है, डिलीट करना है, क्लियर करना है, चेक करना है, समझ रहे हो। लाइक ये देखो कितना ईजी, लोकल स्टोरेज अपनी जगह, सीएसएस अपनी जगह, टू डू लिस्ट अपनी जगह, हमारा फॉर्म अपनी जगह। तो गाइस मैंने बताया था ना, ये जो टू डू है ये कोई बच्चों वाला टू डू नहीं है, हालांकि बच्चों वाला ही प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट तो, लेकिन ये बच्चा प्रोजेक्ट करने के लिए भी कितना कुछ हमें, देखो ना बिहाइंड द सीन तो आप देख, देख ही रहे हो ना, आप देख रहे हो ना बिहाइंड द सीन कितना कुछ हमने किया है, कितने सारे बेस्ट प्रैक्टिसेस को हमने फॉलो की है। एंड अब यहाँ पे तो कोई ऐसा प्रॉब्लम है ही नहीं, ये देखो डेटा उधर ही है। अब लगे तो ऑरेंज, सॉरी ऑरेंज ऑलरेडी था, एप्पल ग्रेप्स की स्पेलिंग रॉन्ग, बट कोई नहीं, ये देखो काम कर रहा है, काम कर रहा है, क्लियर ऑल। एंड मैं फर्स्ट टाइम रिफ्रेश करूंगा तो अब वो अनडिफाइंड आएगा नहीं, क्योंकि बाय डिफॉल्ट तो हमने वो एम्प्टी एरे दिया हुआ है एप्पल। या this is it guys. सो आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई रियली होप वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। Source code एंड ऑल सब कुछ मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन वीडियो Source Code आपको गेट कॉपी नहीं करना है, आपको खुद से कोशिश करना है। एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे लगने दो यार। एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, एक साल में थ्री सिक्सटी फाइव डेज होते हैं, तो थ्री सिक्सटी फाइव डेज में कितने घंटे हो गए आप खुद सोच लो। ज़िंदगी आपको अस्सी साल, नब्बे साल, सौ साल तक जीनी है। एक करियर अगर आप React सीखते हो तो आपका करियर बन जाएगा, तो क्या उसके लिए आप क्या एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा नहीं दे सकते क्या? लाइक यही प्रायोरिटी है आपको आपके करियर को लेके। समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ? लगने दो घंटे कोई मतलब नहीं, लेकिन वो घंटे में जितना आप सीखोगे ना कॉपी पेस्ट करके सालों लगा लो फिर भी आप नहीं सीख पाओगे। इसलिए कोड में शेयर करता हूँ ताकि आप एकदम हार मान जाओ, यार मुझसे नहीं हो रहा, एक बार कोड देख लेता हूँ, तब कोड देखना है। ऐसे फोकट में आती कॉपी पेस्ट खत्म, वो मत कीजिए। वो आप तब कीजिए जब आप एक इंटरमीडिएट लेवल के हो, आपको मालूम है ये तो मैं यूँ चुटकी में कर दूँ, तब कॉपी कीजिए। तब, तब वो लाइक वो मैं बोलूँगा चालाक, तब वो चालाक बंदे हैं फिर यू नो जो अपना काम फटाक से कर लेंगे। बट अगर आप एक बिगिनर तो प्लीज़ कॉपी मत कीजिए, वीडियो को देखिए। ऐसा तो है नहीं कि मैंने हवा में बताया, एक एक लाइन एक एक वर्ड में टाइप कर रहा हूँ। रही बात सी एस एस की, वो तो मैं शेयर कर दूंगा। एंड सी एस एस तो मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि React सीखने चले हो लेकिन सी एस एस नहीं आता, तो फिर क्या सीख रहे हो आप? मतलब विदाउट सी एस एस React में क्या ही कर लोगे आप, कुछ नहीं कर पाओगे। बट जो भी हो, आई होप वीडियो पसंद आया होगा। एंड मैंने जो क्लेम किया था लाइक बहुत वर्ल्ड बेस्ट टू डू एप्लीकेशन है ये विथ बेस्ट प्रैक्टिसेस, आपको मज़ा आया होगा। एंड थोड़ा बहुत बीच बीच में मोटिवेशन एंड थोड़ा बहुत मैं जलाता भी हूँ ताकि आपको ये रियलाइज़ हो कि गाइस लाइफ आज के टाइम में बहुत ईजी हमें लग रहा है क्योंकि सारा डेटा है, बट वहीं जॉब है ही नहीं। क्योंकि जब इतनी ईजिली सब कुछ मिल रहा है तो जॉब भी तो थोड़ी ईजी मिलेगा, जॉब भी तो उतना ही कठिन हो जाएगा ना, क्योंकि हर कोई वो चीज़ कर रहा है, समझ रहे हो। तो इसलिए मेहनत कीजिए एकदम अच्छे से, कुछ डाउट आता तो पूछिए, मैं हूँ इधर ही, कहीं नहीं जा रहा हूँ मैं, ठीक है। एंड, uh, मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में, ये बताऊंगा कैसे आप इसको लाइव होस्ट कर सकते हो ताकि आप इसको डेली मोबाइल पे भी यूज़ कर सको, जहाँ पे भी आप इसको अपने डेली लाइफ में यूज़ कर सको, ठीक है। सो गाइस, आप अगर इसको डिफरेंट तरीके से बनाना चाहते हो, अलग-अलग तरीके से अगर आपने बनाया हो, डिज़ाइन ऐड की हो या कोई और functionality अगर आपने ऐड की हो, प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइएगा, Source Code ऐड कीजिएगा या इंस्टाग्राम में टैग कीजिएगा, सी Thapa Technical मैंने इसको इस तरीके से बनाया, मैं इसको स्टोरी में शेयर करूंगा, मुझे भी बहुत खुशी होगी। मुझे भी देखना आप और क्या इसमें कर सकते हो। एक चीज़ तो गारंटी था, आप जब इसको चाहो तो अपडेट कर सकते हो। मैंगो के बदले मुझे मैंगोज लिखना होता तो एक तो चलो मैंने आपको बता दिया है ना, खैर कोई नहीं, वो हम आगे देख लेंगे। बट अब हमारा ये जो टू डू एप्लीकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। कल मैं आपको दिखाऊंगा लाइव होस्ट आप कैसे कर सकते हो, ठीक है गाइस। सो, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप वीडियो पसंद आए, प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों को भर भर के शेयर कर दीजिएगा। And next target is one million subscriber, तो अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। मिलता हूँ कल की वीडियो में, till then guys, thank you so much, take care.